सबी को डॉक्टर राजी उरंजन का नमस्कार आज मैं आपके सामने ले एक वीडियो लेके आया हूँ जो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है हमेशा मरीज मेरे से पूछते रहते हैं सर क्या नहीं खाएं, क्या खाएं क्या खाना चाई क्या नहीं खाना चाहिए, जो डाइट को लेके बहुत ही लोग सतरक होते हैं कि कुछ खाना होता है जो आपको खाने से गटिया बहुत बढ़ जाता है तो क्या ये सच है? हाँ बिल्कुल सच है इवन रिसर्च में देखा गया है कि जो lab में mice हैं जो चुए होते हैं उनको कुछ खाना बढ़ा दिया गया और देखा गया उनकी गठिया बढ़ गई कुछ खाना उनको नहीं दिया गया तो देखा गया कि उनकी joint में pain swelling नहीं होता है सो बहुत जरूरी है आप जाने इस वीडियो में कि क्या ऐसे पांच खाना हैं जो आपको छोड़ देने चाहिए अगर आपको गठिया है आपके जोड़ों में दर्द सुजन रहता है आपको कोई भी परकार का गठिया है तो ये पांच खाना आपको कभी नहीं लेना चाहिए और जितना कम हो सके इनकी मात्रा कम कर देना चाहिए अगर आप बंद नहीं कर पा रहे हैं तो चलिए जानते हैं कि रिसर्च में क्या देखा गया है कि कौन से ऐसे पांच खाना है जो आपको बंद करने चाहिए जिससे आपका जॉइंट पेन और गठिया कंट्रोल में रहेगा और बार बढ़ेगा नहीं सो पहला हम बात करते हैं ट्रांस फैट्स की क्या है यह ट्रांस फैट्स ट्रांस फैट्स मतलब अनहल्दी फैट बोलते हैं अनहल्दी फैट जो होता है उसको हम ट्रांस फैट बोलते हैं और यह ट्रांस फैट जो होता है दो फॉर्म में हो सकता है एक फॉर्म जिसको हम नै जो भी animal protein आप ले रहे हैं, non-waste चीज़े, except fish, उनमें टरांस fat ज़्यादा होता है यह natural चीज़े है। इभ movie या फिर मिल्क प्रॉड़क्स animal के होते हैं उनमें भी trans fat की मात्रा ज़्यादा देखी गई है तो यह natural trans fats है, तो natural trans fats से गठिया बढ़ने के रिस्क जादा होते हैं, तो इसकी मातरा कम करनी चाहिए, दूसरा जो हम बोलते है, artificial trans fats, artificial trans fats मतलब जितने भी जो unhealthy oils होते हैं, तेल होते हैं, जिसमें खाना बनता है, उसको हम artificial trans fats बोलते हैं, जैसे कि पकोड़े, समोसा जो तले जा और जितने भी मिठाईयां हैं, जलेबियां हैं, तो यह सब चीजे जितने भी जो कि तेल में छान के बनाई जाती है, trans fats containing में ज्यादा होता है, तो trans fat containing वाली चीजे आपको बहुत कम लेनी चाहिए, बंद करनी चाहिए, दूसरा important है gluten, gluten एक protein है, जो कि कुछ चीजों में मिल जिसमें से हम बोलते हैं कि wheat होता है, जिसमें bread हो गया, bun हो गया, cakes हो गया, तो इसमें gluten मिलता है, तो यह सब चीजों की मात्रा बिल्कुल कम और बंद कर दीनी चाहिए, तीसरा देखा गया है added salts, आप अगर नमक ज्यादा ले रहे हैं, या ऐसा food product जिसमें नमक ज्यादा है, जैसे कि भुजिया हो गया, नमकीन हो गया, मिक्चर हो गया, या फिर आप pizza ले रहे हैं, या फिर आप soup ले रहे हैं, जिसमें नमक ज्यादा है, तो जो भी extra नमक डाला हुआ चीज, जिसमें नमक ज्यादा होता है, तो इससे गठिया बढ़ने के रिस्क ज्यादा होता है, फूर्थ इंपोर्टेंट चीज एड़ सुगर अगर मीठा चीज आप ज्यादा ले रहे हैं जैसे इवन आप पैकेट जूस ले रहे हैं या फिर मिठाईया ले रहे हैं या फिर एक्स्ट्रा सुगर ले रहे हैं या फिर केक बेकरीज प्रोडक्ट से सुगर ज्यादा ले रह या फिर कोई भी आप सोडा ले रहे हैं तो उससे भी आपकी सुगर बाड़ी में बढ़ती है और गठिया बढ़ने के चांस होते हैं लास्ट जो हम बोलते हैं फ्राइड और प्रॉसेस्ट और कैन फूर्ड अगर कुछ तली वी चीजे चनी वी चीजे ले रहे हैं तो वह भी बहुत ही ट्रांस फैट जादा होता है अनहिल्दी होता है या इफिन पैकेड है कैंड है उसमें सुगर या फिर नम्मक अंटेंट जादा होता है तो यह पांच प्रोड़क्ट्ट्स जो मैंने आपको कैटेगरी में बता हैं अगर यह आप छोड़ते हैं तो गठि या मरीजों को छोड़ देने चाहिए आपको जरूर पसंद आया हो अगर पसंद आया है तो क्रिप्यार लाइक करें मेरे इस मेटग्राम चैनल को सब्सक्राइब करें इस चैनल पर अर्थराइटीस और आटो इमीन डिजिस के बारे में जो भी साइंटिफिक फैक्ट्स हैं मैं अक्सर इस चैनल पर बताते रहता हूं शुक्रिया दोस्तों नमस्कार